Hello students, welcome to aksdestinyclasses। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं cash flow statement का इन्वेस्टिंग एंड Financing Activity. और हाँ, प्रीवियस क्लास में हमने ऑपरेटिंग एक्टिविटी पढ़ा था। जिन बच्चों ने वो वीडियो नहीं देखा है प्लीज वो भी देख लीजिए, जिससे कि आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी भी क्लियर हो जाए। ओके, अब यहाँ पे हमें समझना है कि आखिरकार इन्वेस्टिंग और Financing Activity होता क्या है। तो देखो, जो हमने इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में पढ़ा था इन्वेस्टिंग और Financing Activity के बारे में, उसी को यहां भी समझते हैं दोबारा से। तो Investing Activities के लिए हमें अपनी एसेट्स को देखना है और Financing Activities के लिए हमें अपनी लाइबिलिटीज को देखना है। यानी कि Investing Activities के लिए कंपनी को एसेट्स वगैरह खरीदनी होती है, जैसे बिजनेस की नॉर्मल एक्टिविटी परफॉर्म करनी है तो एसेट्स Investing Activities में आएंगे, जो कि एसेट्स खरीदना पड़ेगा कंपनी को बिजनेस की नॉर्मल एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए। और हाँ, उसके लिए पैसा कहां से आएगा, तो वो पैसा आता है Financing Activity से। तो ये कुछ ट्रिक हमने प्रीवियस क्लासेस में सीखा हुआ है बच्चों। ओके, उसके बाद आज हम इन्वेस्टिंग और Financing Activities को बनाएंगे। ये रहा क्वेश्चन, इसकी हेल्प से इसको और अच्छे से समझेंगे। उससे पहले एक बात ये समझ लेते हैं कि यहाँ पर एक बैलेंस शीट है जो कि कंपनीज एक्ट 2013 की शेड्यूल 3 पार्ट 1 वाली है, जिसमें कि लायबिलिटी साइड पहले आता है और एसेट साइड बाद में आता है। लेकिन जो हमने 11th क्लास में बैलेंस शीट पढ़ा था वो हॉरिजॉन्टल बैलेंस शीट हुआ करती थी और वो पार्टनरशिप की थी। ये वर्टिकल वाली बैलेंस शीट है। ओके बच्चों, तो जैसे देखो यहाँ पे लायबिलिटीज को भी कुछ पार्ट में डिवाइड किया हुआ है, share holder fund, non current liability और करंट लायबिलिटी, और एसेट्स को भी कुछ पार्ट में डिवाइड कर रखा है, नॉन करंट एसेट और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट और करंट एसेट्स। ओके, तो अब बात ये समझना है कि जो Investing Activity है इसके लिए एसेट्स कंसिडर करना है। तो बच्चों ये जो एसेट साइड है इसके इसी से, यानी कि इसी से Investing Activity के कंटेंट लिए जाएंगे। तो मैं यहां पे लिख देता हूं। ओके, अब आते हैं हम Financing Activity के लिए। तो Financing Activity का जो कंटेंट है वो हमें यहां से मिलेगा। और एक इंटरेस्टिंग बात आप लोगों को ये समझना है बच्चों कि जो टर्म्स इसमें से ऑपरेटिंग एक्टिविटी में आ चुके हैं वो इन्वेस्टिंग और फाइनेंसिंग में नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी ऑपरेटिंग में आ चुके हैं। इसलिए आपको ऑपरेटिंग एक्टिविटी अच्छे से समझना होगा, जिससे कि आप यहाँ पे क्लासिफाई कर सको कि कौन सी चीज ऑपरेटिंग में आई हुई है जो दोबारा से हम यहाँ पे नहीं लें। बट स्टिल मैं आज आपको हिंट बताऊंगा जिससे कि आप ये दोनों एक्टिविटीज काफी इजीली कर लोगे। ओके, तो जैसे Investing Activities के लिए मैंने बताया कि हम एसेट साइड कंसीडर करते हैं, और याद रखना Investing activity में लॉन्ग टर्म एसेट्स आती हैं जो बिजनेस की नॉर्मल एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए खरीदी जाती है, या अगर उनमें से कोई खराब हो गई तो उसे हम बेच देते हैं। तो जैसे आप देखो यहां पे देख रहे हो कि लैंड की जो वैल्यू है, अच्छा ईयर देख लो सबसे पहले 2019 जो है वो बाद में है और 2020 पहले है, तो यानी कि जो डिफरेंसेस देखेंगे ना हम लोग इधर से इधर देखेंगे, यानी कि जब कभी भी हम cash flow statement बनाते हैं तो दो साल की बैलेंस शीट दी होती है और उसका हम कंपैरिजन करते हैं और उसमें चेंजेस देखते हैं कि कितना चेंज हुआ है, वही वैल्यू cash flow में आता है। क्योंकि cash flow का भी मतलब होता है कैश का फ्लो, यानी कैश आ रहा है कि जा रहा है, डिफरेंस देखेंगे तभी हमें पता लगेगा। ओके, तो जैसे आप देखो यहां पे पहले तो ईयर हमने देखा कि ईयर जो है 2019 बाद में है, 20 पहले है, तो हमें जो डिफरेंस है वो उधर से इधर लेना पड़ेगा। तो जैसे देखो लैंड की जो वैल्यू है पहले 1 लाख थी और अब 150 हो गई। व्हाट डज इट मीन? इसका मतलब क्या है कि 1 लाख से 1.5 लाख लैंड की वैल्यू कैसे हो गई, यानी कि उसने लैंड खरीदा। तो यहां पे हम लिखेंगे परचेज ऑफ लैंड। तो बच्चों उसने जमीनें खरीदी हैं, यानी कितने की, 50,000 रुपीज की। और जैसा कि हम पढ़ रहे हैं Cash flow statement, अब आप सोचो कि यहां पे जमीन तो खरीदा है, लेकिन बच्चे जमीन नहीं देखना यहां पे, यहां देखना है पैसा, क्योंकि कैश का फ्लो देखना है बच्चों। तो पैसा आ रहा है कि जा रहा है? ऑब्वियसली आप तो ये सोचोगे कि सर परचेज ऑफ लैंड है, जमीन आ रही है, लेकिन बच्चे यहां तो हम Cash flow statement बना रहे हैं, यानी एक ऐसा स्टेटमेंट जो कि कैश के फ्लो को रिकॉर्ड करेगा कि कैश आ रहा है कि जा रहा है। ठीक है, आई एग्री, जमीन आ रही है, लेकिन पैसा क्या हो रहा है? अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन हमें पैसा देखना है, तो पैसा तो जा रहा है बच्चे, हम जमीन खरीदेंगे तो पैसा तो जाएगा ही, कुछ भी खरीदोगे बच्चे पैसा जाएगा ही। तो यानी कि ये जो पैसा है हमारे पास से गया, तो ये ब्रैकेट में आएगा। देखो चीजों को लॉजिकली समझो, रटने की कोई जरूरत नहीं है बच्चे। मैंने बड़ा ही अच्छा इसका ट्रिक बता रखा है इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में, वो देखना आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। बट स्टिल मैं अभी भी आपको लॉजिक के साथ ही बता रहा हूं। ओके, नेक्स्ट आते हैं बच्चों हम लोग बिल्डिंग्स पे। तो आप देखो जो बिल्डिंग की जो वैल्यू है वो 90,000 से 50,000 हो रही है, यानी पहले 90 की थी बिल्डिंग, अब 50 की हो गई। तो बिल्डिंग कम कैसे हो गई? तो यानी कि सेल ऑफ बिल्डिंग।
हमने बच्चों अपनी जो बिल्डिंग है उसको बेच दिया, यानी पहले थी 90, अब हो गई 50। तो यानी कितने का बेचा है, देखो 40,000 का। तो अब यहां पे हमें यह समझना है कि जो पैसा है वो पैसा आया कि गया। तो देखो आपने बिल्डिंग बेचा है, बिल्डिंग तो गई, लेकिन क्वेश्चन कहता है जी आप बिल्डिंग नहीं, कैश देखो, कैश, कैश आ रहा है कि जा रहा है। तो आपने अगर बिल्डिंग बेचा है तो पैसा तो आ रहा है, तो यानी ये प्लस में। और हाँ याद रखना, जो पैसे जाते हैं, जो नेगेटिव में होते हैं, उसको हम ब्रैकेट में लिखते हैं, और जो पॉजिटिव वैल्यूज वाले होते हैं वो तो प्लस में ही आते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आइए बच्चों, मशीनरीज। मशीनरी पहले 40 की थी, अब 60 की हो गई। अब फिर देखो, पहले मशीन हमारी 40 की थी, अब 60 की हो गई, यानी 20,000 रुपए की एक्स्ट्रा कैसे हो गई मशीन। फिर हमने मशीन खरीदा, तो यहां पे लिखेंगे परचेज ऑफ मशीनरीज या मशीनरी। कितने का खरीदा है, 40 का पहले था, 60 का अब हो गया, तो डिफरेंस देखो, यानी 20,000 का मशीन हमारे पास आया है बच्चों। अब हम मशीन खरीदेंगे तो पैसा आएगा कि जाएगा? ऑब्वियसली जाएगा, खरीद रहे हैं, तो ये फिर ब्रैकेट में आ गया। तो देखो cash flow में याद रखना, जब कभी भी आप cash flow पढ़ रहे हो तो आप कैश से रिलेट करते रहना कि जी पैसा आया कि गया, तो ये टॉपिक तुरंत क्लियर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग, मशीनरीज तो हो गया हमारा। नेक्स्ट आते हैं नॉन करंट इन्वेस्टमेंट, यानी हमने कहीं इन्वेस्टमेंट कर रखा है लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए। तो पहले 20 का था, अब 10 का हो गया। तो वो जो इन्वेस्टमेंट है पहले 20 का था, अब 10 का कैसे हो गया, यानी कि हमने सेल कर दिया। तो sale of long term investment जो कि आएगा हमारा 10,000 रुपीज का। तो देखो जब हम बेचते हैं तो पैसा आता है, ये सेल कर रहे हैं तो पैसा हमारे पास आ रहा है, तो इस वजह से ये प्लस नहीं रहेगा। अगर पैसा जा रहा है तो हम ब्रैकेट में लिखते हैं, वो माइनस में आ जाता है। ओके, उसके बाद है इन्वेंट्रीज। देखो मैंने यहाँ पे वैल्यू नहीं लिखा है क्योंकि इन्वेंट्री जो होता है ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कंटेंट है। यानी कि देखो जो है ये फिक्स एसेट्स जो लॉन्ग टर्म पर्पज वाले हैं वो लगभग इसी में आते हैं। अगर कोई इंटेंजिबल एसेट होता तो अगर वो घट रहा है, जैसे गुडविल घट रहा है, तो ये सारी चीजें आपके ऑपरेटिंग में आती हैं, आपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी के फॉर्मेट में पढ़ा है। लेकिन यहाँ पे आप देखना लॉन्ग टर्म एसेट्स जो हैं अगर पढ़ रहे हैं तो वो फाइनेंसिंग से ही रिलेटेड होते हैं, और जो कंटेंट ऑपरेटिंग वाले हैं वो हम यहाँ पे कंसीडर नहीं करेंगे, इसलिए मैंने यहाँ पे वैल्यूज भी नहीं लिखा है उसका।
तो देखो ये हमारा Investing Activity कंप्लीट हुआ। अब प्लस वालों को एक साथ जोड़ लो और माइनस वालों को एक साथ जोड़ लो। तो जो ये प्लस वाला जो है 40 और 10 50,000 हो गए, और माइनस वाला 50 और 20 70 हो गए। तो माइनस वाला तो 70 है और प्लस वाला 50 है। तो अब हम क्या करेंगे बच्चों, माइनस वाले में से प्लस वाले को सब्ट्रैक्ट कर दो, तो देखो क्या आएगा, ओवरऑल माइनस वाला ही बच जाएगा। तो आप यहां पे लिखोगे cash used in investing activities, यानी ओवरऑल जो Investing Activities का इंपैक्ट ये आया है कि जो पैसा हमारे पास से ज्यादा गया है और आया कम है, तो इस वजह से ये यूज्ड इन हो गया। अगर यही फिगर पॉजिटिव में रहता तो यहां पे लिखते हम cash flow from investing activity. Okay, तो अभी हमने Investing Activity समझा है बच्चों, जिसके लिए हमें एसेट साइड देखनी होती है और एसेट्स में भी हम लॉन्ग टर्म एसेट्स देखते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं। बाकी आप ऑपरेटिंग का फॉर्मेट के कंटेंट समझ लोगे तो इसमें और अच्छा और आसान रहेगा आपके लिए क्लासिफाई करना। ओके, अब आते हैं हम लोग Financing Activity में बच्चों। तो Financing Activities के लिए हमें लाइबिलिटी साइड देखनी है, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और हाँ, यहां पे जैसे लॉजिक बताया है मैंने इन्वेस्टिंग में, वैसे ही फाइनेंसिंग में बता रहा हूं। बस बच्चों आपको सोचना है, दिमाग लगा के सोचो, सर जो बता रहे हैं इसका मतलब क्या है, आपको तुरंत आंसर मिल जाएगा। जैसे आप देखो यहां पे है शेयर कैपिटल, यानी कंपनी ने पहले 1 लाख का शेयर इशू करा था, अब कंपनी का 1.5 लाख का शेयर हो गया। व्हाट डज इट मीन? यानी कंपनी ने 50,000 का शेयर और बेच दिया। तो अगर कंपनी 50,000 का शेयर और बेचेगी तो पैसा तो आएगा ही। तो यहां पे हम लिखेंगे इशू ऑफ शेयर कैपिटल, जो कि हमारा कितना आया, इशू ऑफ शेयर कैपिटल 50,000, तो ये प्लस में आया फिगर। अच्छा देखो, मैंने कुछ वैल्यूज सेम ली हुई हैं जिससे कि आपको थोड़ा सा समझ में आए। जैसे यहां पे देखो फिगर इसका और इसका सेम ही है। अब देखो यहां पे जब इंक्रीज हो रहा था तो हमने तो माइनस में ले लिया था 50,000 को, और यहां पे जब इंक्रीज हो रहा है तो हमने प्लस में ले लिया।
तो देखो ये वैल्यू सेम लेने का मेरा एक ही मकसद था, यानी एक ही एम था कि बच्चे यहाँ पे क्लासिफाई कर पाए कि ये वाला जो है ये माइनस में क्यों था और ये वाला प्लस में क्यों था, और उसको अच्छे से समझ पाए। अगर हम यहाँ पे देखें तो हमें पता लगता है कि हमने लैंड जो है, जमीन जो है और ज्यादा खरीद ली थी तो पैसा गया था, लेकिन यहाँ पे हमने शेयर एक्स्ट्रा बेच दिया तो पैसा आया है। बस ये समझ लीजिए, यहाँ पे खरीद रहे हैं तो पैसा चला जा रहा है और यहाँ पे शेयर बेच रहे हैं तो पैसा आ रहा है, यानी आप और ज्यादा मार्केट से पैसा ले रहे हो, शेयर की वैल्यू बढ़ रही है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जैसे हम मार्केट से लोन लेते हैं ना, तब भी तो पैसा आता है, और cash flow statement में तो हमें कैश ही देखना है बच्चों। तो जब यहाँ पे शेयर की वैल्यू बढ़ रही है तो शेयर इशू करा है, यानी पैसा आ रहा है। ओके, उसके बाद जैसे हम देख रहे हैं ये प्रॉफिट, तो ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कंटेंट है, ये यहाँ पे नहीं आएगा। उसके बाद आते हैं हम लोग नॉन करेंट लाइबिलिटीज में, जैसे ये डिबेंचर्स हैं। तो देखो बच्चों, डिबेंचर्स जो होते हैं वो जस्ट लाइक लोन की तरह ही ट्रीट किए जाते हैं, लॉन्ग टर्म लोन। तो जैसे और वैसे ही होते भी हैं जो पब्लिक से कंपनी डायरेक्टली पैसे लेती है और उस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करती है। ओके, तो जैसे देखो डिबेंचर्स जो है कंपनी के पास पहले 90 के थे, अब 50 के हो गए। अब देखो पहले कंपनी के ऊपर जो लाइबिलिटीज थी, कर्जे थे, वो 90 के थे, अब 50 के हो गए। तो ये कर्जे घट कैसे गए? यानी कंपनी ने अपने लाइबिलिटीज को रीपे कर दिया, वापस कर दिया पैसा। जैसे देखो 90,000 पहले था, अब 50 हुआ, तो घटा है 40, यानी हमने रीपे कर दिया है। तो यहां पे हम लिख देंगे रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर, रिडेम्पशन या repay of debenture, redemption of debenture, और कंपनी ने 40,000 रुपीज जो है वो वापस कर दिया, इसलिए हमारा ये माइनस में आएगा। और हाँ देखो ऐसा ही फिगर मैंने यहां भी लिया हुआ था, यहां पे 90 से 50 हो रहा था तो हम बेच रहे थे, यानी बिल्डिंग हमारी कम हो जा रही थी तो हम बिल्डिंग को सेल कर रहे थे, तो पैसा आ रहा था। तो देखो यहाँ पे 40,000 प्लस में है। तो अगर बिल्डिंग घट रही है तो यानी हम बेच रहे हैं, पैसा आ रहा है, लेकिन अगर लाइबिलिटी घट रही है तो उसको हम रीपे कर रहे हैं। इसको बच्चे लॉजिकली समझो, क्योंकि देखो cash flow statement पढ़ रहे हैं हम और यहां पे हमें कैश को देखना है और कैश से रिलेट करना है। तो अगर यहां पे बिल्डिंग में अगर बिल्डिंग रिड्यूस हो रहा है तो बेचा जा रहा है, लेकिन लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है तो हम रीपे कर रहे हैं, पैसे वापस कर रहे हैं, तो इसलिए ये माइनस में आ जाए।
ओके, नेक्स्ट आते हैं हम लोग बैंक लोन पर। तो बैंक लोन जो है देखो 40 से 60 हो गया, यानी लोन पहले हमारे पे 40,000 का ही था, अब वो 60,000 का हो गया। इसका मतलब ये है कि हमने और ज्यादा मार्केट से लोन ले लिया, तो यानी कि बैंक लोन जो है आपने और टेक कर लिया और आपके पास और पैसे आ गए। तो कितना, 40 पहले था और 60 अब हो गया, यानी कि चेंजेस कितने हो रहे हैं, 20,000। तो आपने 20,000 का लोन ले लिया तो आपके पास पैसे आ गए, तो ये प्लस में आ गए। और देखो इस क्वेश्चन को समझाने के लिए सेम फिगर मैंने यहां भी लिया था और यहां पे बढ़ रहा था तो पैसे जा रहे थे। क्यों? क्योंकि अगर हम कोई एसेट खरीदेंगे तो पैसा तो जाएगा ही। हम मशीनरी को खरीद रहे थे, पहले 40 का था अब 60 का हो गया, तो यानी हम खरीद रहे थे इसलिए पैसा हमारा जा रहा था। लेकिन यहां पे हम लोन और ज्यादा ले रहे हैं तो पैसा आ रहा है। तो फिर से मैं वही बात बोल रहा हूं कि cash flow के क्वेश्चंस करते वक्त आप जो है कैश से मतलब रखो, ये मत देखो कि क्या खरीद रहे हैं क्या बेच रहे हैं, आप देखो पैसा, देखो पैसा आ रहा है कि जा रहा है, तुरंत आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने जैसे लिखा कि बैंक लोन 20,000 रुपए का हम और ले रहे हैं तो हमारे पास और पैसा आ रहा है। तो फिर से अब देखो इसके बाद ये ट्रेड पेबल तो हमारा आएगा नहीं क्योंकि ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का कंटेंट है। तो अब यहाँ पे हम इसको सम टोटल करते हैं तो प्लस वाला जो है वो 70,000 है और माइनस वाला 40,000 है। तो प्लस वाले में से माइनस वाले को सब्ट्रैक्ट करो बच्चों, तो 70 में से आप 40 माइनस करोगे then you will get 30,000 और यहां पर लिखा जाएगा cash flow from financing activity. Okay, तो ये थे कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स इन्वेस्टिंग और Financing Activities के बारे में। और हाँ, इनमें कुछ काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एडजस्टमेंट्स भी आते हैं। तो जैसे आप देखो Investing Activities में परचेज ऑफ लैंड है, तो अगर हमने जमीन खरीदा है या बिल्डिंग खरीदी है तो उसके बदले अगर रेंटल इनकम आए तो वो कहां पे आएगी। तो इसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। जैसे मान लो बारिश होती है तो उसके लिए सबसे पहले आसमान में क्लाउड बनते हैं, बिना क्लाउड के बारिश नहीं होती, यानी पहले बादल बनेगा तभी बारिश आएगी। तो जैसे देखो अगर परचेज ऑफ लैंड है और या बिल्डिंग भी है परचेज करें, वैसे तो यहाँ पे बिल्डिंग सेल हो रहा है, लेकिन अगर बिल्डिंग भी अगर हम परचेज कर रहे हैं तो उससे जो हमारी इनकम अराइज हो रही है वो Investing Activity में ही आएगी और वो रेंटल इनकम होगी। उसके बाद आता है जैसे मान लो कि यहाँ तो sale of long term investment है, अगर हम इन्वेस्टमेंट परचेज करते हैं तो उस पर हमें इंटरेस्ट या डिविडेंड मिल रहा है हमें, तो वो जो डिविडेंड है वो इसी में आएगा और वो प्लस होगा। जैसे ये रेंटल इनकम प्लस हुआ था वैसे वो डिविडेंड भी प्लस होगा क्योंकि वो इसी Investing Activity के कंटेंट से रिलेट कर रहा है। जैसे मैंने कहा कि बादल बनते हैं तो ही बारिश होती है, तो ये बात आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखनी है। उसके बाद आते हैं बच्चों Financing Activity में। Financing Activities में जैसे इशू ऑफ शेयर कैपिटल है, अब मार्केट में हमने शेयर इशू करा है और लोगों से पैसा लिया है, तो अगर हमारे पास पैसा आया है तो हमें उस पैसे के बदले लोगों को डिविडेंड देना पड़ेगा, तो वो डिविडेंड यहाँ पे माइनस में आएगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास से पैसा जा रहा है। अब देखो डिविडेंड दो तरीके का हो सकता है, जैसे शेयर पे डिविडेंड तो हमें दे रहे हैं, हम दे रहे हैं ना किसी को, तो इस वजह से वो माइनस हो रहा है, लेकिन यहाँ इन्वेस्टमेंट पे जो डिविडेंड होता है वो इन्वेस्टिंग में प्लस होता है। तो आप ये ध्यान देना कि जो वो इनकम जनरेट हो रही है या एक्सपेंस हो रहा है वो किस एक्टिविटी से रिलेट कर रहा है, यानी कि किस एक्टिविटी के कंटेंट से रिलेट कर रहा है, यानी कि लैंड बिल्डिंग से रिलेट कर रहा है या शेयर डिबेंचर से रिलेट कर रहा है। ओके, जैसे देखो मैं अगर डिबेंचर्स की बात करता हूं, अगर कंपनियां मार्केट में डिबेंचर्स या लोन यानी डिबेंचर इशू कर रही हैं या लोन के बदले पैसे ले रही हैं, तो उसके बदले इंटरेस्ट देंगी। अब बात होती है कि वो डिबेंचर लोन किससे रिलेट कर रहा है, Financing Activity पे, तो जो उस पर इंटरेस्ट देंगी ना कंपनी, वो भी Financing Activity में ही आएगा। तो ये मैंने कुछ कॉन्सेप्ट्स आपको बताए Investing Activity में, कुछ बेसिक एडजस्टमेंट जो ये भी आते हैं, प्लस इनकी ट्रीटमेंट ऑपरेटिंग में भी होती है, जो अभी मैंने बताया आपको कि रेंटल इनकम, इंटरेस्ट, डिविडेंड, इन सब की ट्रीटमेंट ऑपरेटिंग में भी होती है और वो हम नेक्स्ट वीडियो में और डिटेल में डिस्कस करेंगे। ओके, एक बात और समझना है आप लोगों को कि जैसे यहाँ पे एसेट्स दिया हुआ है, जैसे मशीनरी है, ये मशीनरी तो यहाँ इंक्रीज हो रही थी, लेकिन मशीनरी या फर्नीचर जैसे डिक्रीज होते हैं तो उनका डिफरेंस डेप्रिसिएशन भी लिया जाता है, वो भी हम नेक्स्ट वीडियोज में डिस्कस करेंगे। यहां तो परचेज हो रहा था तो इसलिए पैसा जा रहा था, लेकिन समटाइम्स ये घटेगा तो वहां पे डेप्रिसिएशन लग जाता है फर्नीचर या मशीनरीज पे। ओके, और उसके बाद है कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, यानी कैश और कैश के जैसा। तो कैश के जैसा हाईली लिक्विड क्या हो सकता है? एक मार्केटेबल सिक्योरिटी, यानी शॉर्ट टर्म मार्केटेबल सिक्योरिटी है, हम उसे तुरंत बेच के कैश में कन्वर्ट कर सकते हैं। या बैंक में जो पैसा पड़ा है हमारे, वो भी हाईली लिक्विड है, वो कैश की तरह ही है, वो तुरंत यूटिलाइज कर सकते हैं। तो ये कैश और कैश इक्विवेलेंट इन तीनों ही एक्टिविटीज में नहीं आता, ना तो ऑपरेटिंग में आता है, ना इन्वेस्टिंग में आता है, ना फाइनेंसिंग में आता है। लेकिन इसका यूज होता है बच्चों, इन तीनों एक्टिविटीज को बनाने के बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का यूज होता है। और हाँ, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट के जरिए हम ये भी पता कर लेते हैं कि हमारा जो आंसर है वो सही है कि गलत है। तो ये चीजें हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे बच्चों। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you students.